नाम जरा एक बार जानते चलिए। हिमांशु कुमार जो हैं, हिमांशु कुमार जमुई से आते हैं, 480 अंक उन्होंने अर्जित किया है, छठे स्थान पर हैं। वहीं विद्या, ये तमाम नाम आपके सामने इस वक्त टीवी स्क्रीन पर भी, और इन नामों के साथ उनके अंक भी जानते चलिए। जहां पर वेदा जहानाबाद से 480 अंक के साथ छठा स्थान उन्होंने अर्जित किया है। नारायण जी जो कि भोजपुर से आते हैं, 480 अंक उन्होंने अर्जित किया है, छठा स्थान। दिव्या राज, दिव्या राज जो कि सुपौल से आती हैं, चार सौ उन्नासी अंक, सातवां स्थान। पलक कुमारी जमुई से सात सौ, चार सौ उनासी अंक ही, सातवां स्थान, चार सौ उनासी अंक के साथ जमुई के ही। भाव्या राज जो हैं उन्होंने भी सातवां स्थान ही अर्जित किया है, चार सौ उनासी अंकों के साथ सातवें स्थान पर। नालंदा के अर्पित, अर्पिता कुमारी जो हैं उन्होंने सातवां स्थान अर्जित किया है। और सातवें स्थान पर देखिए, एक दो पांच स्टूडेंट नहीं बल्कि मैथिली कुमारी जो हैं सहरसा से चार सौ उन्नासी अंक, सातवां स्थान। सलोनी पांडे उचका मध्य विद्यालय जो है वहां से चार सौ उन्नासी अंक, सातवां स्थान ही। प्रिंस कुमार हैं, बक्सर जिले से आते हैं, चार सौ उन्नासी अंक, सातवां स्थान। राजीव कुमार भोजपुर से हैं, चार सौ उन्नासी अंक ही, सातवां स्थान। राजीव कुमार चार सौ उन्नासी अंक। और साथ ही साथ वैशाली से देखिए सोनू कुमार जो हैं इन्होंने भी चार सौ उनासी अंक ही हासिल किया है, सातवां स्थान अर्जित किया है। आठवें रैंक पर भी अच्छी खासी संख्या स्टूडेंट की, जिनमें प्रिया जायसवाल जो हैं आठवां स्थान उन्होंने अर्जित किया है 478 अंक के साथ। 478 अंक हासिल करने वाले आठवें रैंक पर भी तमाम स्टूडेंट्स जो हैं, जिनमें मेल और फीमेल यानी छात्र और छात्राएं दोनों ही हैं। लेकिन राजधानी पटना जहां से इस परीक्षा परिणाम को जारी किया गया है, उसमें राजधानी से किसी भी स्टूडेंट का शामिल न होना अपने आप में चिंता का विषय जरूर है और इसे शिक्षा विभाग भी और तमाम स्टूडेंट्स, उनके अभिभावक और स्कूल को भी इसे देखना और समझना होगा कि आखिर ऐसा क्यों सुदूर इलाकों से छात्र जो हैं वो बेहतर प्रदर्शन करते हुए टॉप टेन में अपनी उपस्थिति दर्ज करा रहे हैं।